हेलो एवरीवन, मैं हूं रौनक चितालिया। लास्ट ईयर मैंने दिसंबर में एक वीडियो रिलीज किया था on how to play Bharata six hundred B C English में, बट आप लोगों ने कमेंट्स में गेम की तारीफ तो की, बट बहुत लोगों ने मुझे ये बताया कि उनको हिंदी में भी रूल समझने हैं। So let's see Go India Games की Bharata six hundred B C कैसे खेलनी है हिंदी में। वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं एक छोटा सा अनाउंसमेंट करना चाहता हूं। हमारे प्रीवियस वीडियोस में mission possible how to play video हमने एक बनाया था और उसमें हमने एक गिव अवे कॉन्टेस्ट भी अनाउंस किया था। उस गिव अवे कॉन्टेस्ट का विनर अनाउंस करने का टाइम आया है और वो विनर का नाम है वेनेसा are, जिसने यूट्यूब में कमेंट करके हमको बताया है कि उनको ये गेम कितनी चाहिए। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस वेनेसा। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये गेम जो है Bharata six hundred B C, वो publishers Go India Games भी एक गिव अवे करना चाहते हैं। उसके गिव अवे के कंडीशंस मैं ये वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो stick around till the end. Video शुरू करने से पहले अगर आप ये चैनल पे नए हो तो ये चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर आपको जानना है कि मेरा जो पुराना वीडियो है जो इंग्लिश में था वो कहाँ पे आपको मिलेगा, तो मैं यहाँ पे आई बटन पे आप अभी क्लिक कर सकते हैं और वो आपको मिल जाएगा। Gamesummary. इस गेम में प्लेयर्स छह सौ बीसी के महाजनपदास के रूलर्स हैं और उनको देश में नए रीजन्स अपनी आर्मी से कैप्चर करके विक्ट्री पॉइंट्स कमाने हैं। अगर गेम दो प्लेयर्स या दो टीम्स खेल रहे हो तो पहले जिनको पच्चीस विक्ट्री पॉइंट्स मिल जाएंगे वो जीत जाएंगे। अगर तीन से चार प्लेयर या तीन से चार टीम्स के साथ खेल रहे हो तो जिनको पहले बीस विक्ट्री पॉइंट मिल जाएंगे वो होंगे विनर। गेम बॉक्स में है game board, quick start guides, player boards, personality cards हर एक प्लेयर के लिए चार, resource modifier cards, army cards, victory point condition prize cards, हर प्लेयर कलर में वुडन आर्मी टोकन्स और wooden fort markers, orange tracker pegs हर प्लेयर के लिए चार, ट्रेड ऑब्जेक्ट टोकन्स और कॉइन्स। बचे हुए Components advance gameplay के लिए दिए गए हैं जो मैं वीडियो के एंड में एक्सप्लेन करूंगा। सेटअप। पहले गेम बोर्ड को टेबल के बीच में खोल दीजिए।
उसके बाद कॉइन्स और ट्रेड ऑब्जेक्ट्स के बॉक्सेस को इन स्पेसेस पे रखकर V P condition cards, resource modifier cards और सारे आर्मी कार्ड्स को उनकी स्पेसेस पे शफल करके रख दीजिए। अब सभी प्लेयर या प्लेयर टीम को एक रैंडम प्लेयर बोर्ड, उनके कलर के दो वुडन आर्मीज और दस फोर्ट्स दे दीजिए। अपनी दोनों आर्मीज और एक फोर्ट हर एक प्लेयर को अपनी होम कैपिटल सिटी में रख देना है जो उनके प्लेयर बोर्ड के पीछे लिखे होंगे। बचे हुए नौ फोर्ट्स प्लेयर्स की सप्लाई में जाएंगे। उसके बाद सप्लाई में से चार ऑरेंज मार्कर लेकर एक marker victory points, iron, wood और फूड ट्रैक के चौथे स्पेसेस पे रख देना है। ये आपके स्टार्टिंग रिसोर्सेस और विक्ट्री पॉइंट्स इंडिकेट करते हैं जो होम कैपिटल सिटी कंट्रोल करने से मिले हैं। अगर कभी आपको जीरो रिसोर्सेज या विक्ट्री पॉइंट्स रिकॉर्ड करना हो तो सिंपली इस मार्कर को ट्रैक के बाहर रख दीजिए। सभी प्लेयर्स को अपने कलर्स के चार पर्सनालिटी कार्ड्स ले लेने हैं और उनमें से कोई एक कार्ड इस गेम के लिए चूज करना है। पर्सनालिटी कार्ड्स गेम में आपको यूनिक पावर्स देते हैं और प्लेयर्स इन पावर्स को गेम के दौरान यूज कर सकते हैं। चूज करते वक्त कोई दो या ज्यादा प्लेयर्स सेम पर्सनालिटी कार्ड्स को भी रख सकते हैं। बचे हुए कार्ड्स को गेम बॉक्स में लौटा दीजिए। अब सभी प्लेयर्स को आर्मी डेक में से दो कार्ड्स को उठाकर देखना है और अपने बोर्ड पे आर्मी वन और आर्मी टू के स्पेसेस पे रख देना है। सारे प्लेयर्स जिन्होंने कॉन्करर पर्सनालिटी कार्ड को रखा है उनको तीन आर्मी कार्ड्स लेकर अपने बोर्ड पे ऐसे रख देना है। ये ध्यान में रखना है कि आर्मी वन का पीस जिसपे वन लाइन है और आर्मी टू पीस जिसपे दो लाइंस बनाई है वो हमेशा उनके रिस्पेक्टिव आर्मी कार्ड्स को ही रिप्रेजेंट करेंगे। आखिरी में ये क्विक स्टार्ट गाइड्स को बांटें जिन पे रूल्स शॉर्ट में लिखे हैं। Bharata six hundred B C के गेम प्ले में प्लेयर्स अपनी बारी में दो स्टेप्स कंप्लीट करके टर्न्स में खेलेंगे। पहला स्टेप रिसोर्स मैनेजमेंट। अपने टर्न से पहले प्लेयर रिसोर्स मॉडिफायर डेक में से टॉप कार्ड रिवील करेंगे और सारे प्लेयर्स को वो रिसोर्सेस अपने प्लेयर बोर्ड पे बढ़ा देने हैं। याद रहे ये स्टेप सभी प्लेयर्स के टर्न से पहले होना चाहिए और किसी प्लेयर्स के पास पंद्रह से ज्यादा रिसोर्सेज नहीं हो सकते। रिसोर्स मॉडिफाई करने के बाद एक प्लेयर ये तीन चीजें कोई भी ऑर्डर में कर सकते हैं। रिसोर्स देखकर कॉइन लेना, ट्रेड ऑब्जेक्ट्स देकर कॉइन लेना और कॉइन से नए आर्मी कार्ड्स खरीदना। चलिए इनको मैं डिटेल में बताता हूं। सबसे पहले आप रिसोर्सेज को एक्सचेंज करके कॉइन्स ले सकते हैं, पर हर रिसोर्स का एक्सचेंज रेट अलग होता है।
एक कॉइन लेने के लिए आपको दो आयरन या तीन वुड या फिर चार फूड देने पड़ेंगे। अगर मुझे दो कॉइन्स लेने हैं, उसके ट्रैकर में पेग को उतने स्पेसेस पीछे लेफ्ट की तरफ मूव कर दीजिए। ये एक्सचेंज रेट आपके प्लेयर बोर्ड पर और क्विक स्टार्ट गाइड पर भी मेंशन किया हुआ है। अगर मुझे दो कॉइन्स लेने हैं तो मैं आयरन को चार से दो कर दूंगा और फूड को चार से जीरो, उनके एक्सचेंज रेट के मुताबिक। आप रिसोर्सेज के अलावा ट्रेड ऑब्जेक्ट्स देकर भी कॉइन्स कमा सकते हैं। इस गेम में ट्रेड ऑब्जेक्ट्स है सिल्क, स्पाइसेस और ब्लैक पॉटरी। ये आपको बोर्ड पे नई जगहें कॉन्कर करने से मिल सकते हैं। याद रहे कि आप इन ट्रेड ऑब्जेक्ट्स को तभी ट्रेड कर सकते हैं जब आप इन दो में से कोई भी एक एक्सपोर्ट हार्बर्स को कंट्रोल कर रहे हो। आखिर में अपने कॉइन्स यूज करके नए आर्मी कार्ड्स को खरीदा जा सकता है। हर आर्मी कार्ड का प्राइस दो कॉइन्स है और आप एक से ज्यादा आर्मी कार्ड्स ले सकते हो। आर्मीज परचेज करते वक्त आपको आर्मी का टॉप कार्ड लेकर देखना है और अपने बोर्ड के कोई एक आर्मी स्लॉट्स पे उल्टा रख देना है। अपनी आर्मी को स्ट्रांग बनाने के लिए आपको गेम में एडवांटेज मिलता है। आर्मीज का इस्तेमाल बोर्ड पे येलो बॉर्डर्ड एरियाज, जिनको हम महाजनपदास भी बुलाते हैं, उनको कॉन्कर करने या जीतने के लिए और दूसरे प्लेयर्स को हराने के लिए काम आते हैं। Step two, action phase. Action phase में करंट प्लेयर दो फ्री एक्शंस कर सकते हैं और उसके बाद ऑप्शनली एक कॉइन पे करके तीसरा एक्शन भी कर सकते हैं। वो चाहे तो सेम एक्शन रिपीट भी कर सकते हैं। हर एक्शन में आपके पास तीन ऑप्शंस होते हैं, मूव, कॉन्कर या बैटल। पहले हम मूव देखते हैं। मूव एक्शन करते वक्त प्लेयर अपनी कोई भी एक आर्मी एडजेसेंट यानी पास वाले रीजन में मूव कर सकते हैं। इस बोर्ड पे डिफरेंट टाइप के रीजन्स है और वहां आर्मीज मूव करने से अलग अलग ऑप्शंस एक्टिवेट होते हैं। काले बॉर्डर वाले रीजन्स को प्रोविंसेस कहते हैं, जिनमें आर्मीज फ्रीली अंदर और बाहर मूव कर सकते हैं। हाउएवर, येलो बॉर्डर वाले महाजनपदास में आप तभी एंटर कर सकते हैं जब आप अगले एक्शन में उनको कॉन्कर करने की कोशिश करेंगे। ये कॉन्कर एक्शन आपकी नेक्स्ट एक्शन ही होनी चाहिए, इस टर्न में या अगले टर्न की शुरुआत में। कॉन्कर, किसी रीजन को कॉन्कर करने के लिए सबसे पहले आपका आर्मी पॉन उस रीजन पे होना चाहिए और अगर आप कोई ब्लैक बॉर्डर प्रोविंस को कॉन्कर कर रहे हो तो सिंपली उस रीजन पर कलर्ड सर्कल में नंबर के अनुसार कॉइन्स देने हैं।
अगर आप कोई एम्प्टी येलो बॉर्डर्ड वाले महाजनापदा को कॉन्कर करना चाहते हो तो कलर्ड सर्कल में नंबर के इक्वल आपको उस आर्मी में से उतनी स्ट्रेंथ के कार्ड्स को डिस्कार्ड करना पड़ेगा। अगर आपको किसी दूसरे प्लेयर के कंट्रोल रीजन को कॉन्कर करना है और वो रीजन में उनकी आर्मीज नहीं है तो आपको बस उस रीजन के नंबर जितनी आर्मी स्ट्रेंथ डिस्कार्ड करनी है और वो रीजन आपका हो गया। इनकेस उनका एटलीस्ट एक आर्मी पॉन वो रीजन में प्रेजेंट है तो दोनों प्लेयर्स रीजन के लिए बैटल करेंगे और जो विनर होगा उसे वहां का कंट्रोल मिलेगा। कोई प्रोविंस या महाजनपदा सक्सेसफुली कॉन्कर करने के बाद विनिंग प्लेयर को अपना फोर्ट वहां रखकर उस पर बताए हुए वी पी और रिसोर्सेज तुरंत मिल जाते हैं। इस एग्जाम्पल में रेड प्लेयर ने अपनी आर्मी मूव करके कॉन्कर करने के लिए सिर्फ दो कॉइन्स पे किए क्योंकि ये एक प्रोविंस है। उनको तुरंत दो फूड और दो पॉइंट्स मिल जाएंगे। अगर उन्होंने इस महाजनापदा पे मूव किया होता तो अगले एक्शन में उनको कॉन्कर करने के लिए रेड को ये नंबर के इक्वल आर्मी स्ट्रेंथ डिस्कार्ड करनी पड़ती। उसके बाद उन्हें रिसोर्सेज और विक्ट्री पॉइंट मिलते। याद रहे कि रीजन कंट्रोल करने पे जो विक्ट्री पॉइंट्स मिलते हैं वो टेम्पररी होते हैं। अगर आपने रीजन कंट्रोल खो दिया तो उतने विक्ट्री पॉइंट्स आपके ट्रैक पे कम हो जाएंगे। बैटल। जब कॉन्कर करते समय दो प्लेयर्स की आर्मी सेम रीजन पे हो तो दोनों आर्मीज के बीच बैटल होगी। बैटल अनाउंस करने के लिए दोनों अटैकिंग और डिफेंडिंग प्लेयर्स को अपनी बैटल में शामिल आर्मीज के सारे कार्ड्स उठाकर बैटल के लिए स्ट्रेंथ चूज करनी है। इस समय आर्मी कार्ड्स चूज दोनों प्लेयर को साथ में और सीक्रेटली करना है। चूज करने के बाद उनको सिलेक्टेड आर्मी कार्ड्स को बोर्ड पे वापस रखने हैं और कोई बचे हुए कार्ड्स को वापस उस आर्मी की प्लेस पर। अब आर्मी स्ट्रेंथ कैलकुलेट करते वक्त अगर कोई प्लेयर बैटल के रीजन को कंट्रोल भी कर रहा हो तो उनको उस रीजन का नंबर आर्मी स्ट्रेंथ में ऐड करना है। अगर बैटल किसी प्लेयर के होम कैपिटल सिटी में हो रही हो तो उनको कंपलसरी बैटलिंग आर्मी के सारे कार्ड्स यूज करने हैं और स्ट्रेंथ में होम रीजन का नंबर भी ऐड करना है। खुद के कंट्रोल किए हुए रीजन में बैटल करते वक्त प्लेयर चाहे जीरो आर्मी कार्ड्स भी यूज कर सकते हैं। ये केस में उस रीजन के नंबर को उनकी आर्मी स्ट्रेंथ ही कंसिडर करनी है। अब जैसे ही प्लेयर्स रेडी होंगे उनको एक साथ अपने कार्ड्स रिवील करने हैं। जिस प्लेयर की ज्यादा स्ट्रेंथ होगी वो होंगे इस बैटल के विनर। टाई होने पर डिफेंडर बैटल जीत जाते हैं। विनर।
अगर किसी ने दूसरे प्लेयर के कंट्रोल्ड रीजन पे बैटल जीती है तो विनर को उस पर पुराना फोर्ट हटाकर अपना फोर्ट रखना है और रीजन कंट्रोल ले लेना है। विनिंग प्लेयर को उस रीजन के वीपी रखने मिलते हैं। याद रहे कि अगर आपने कोई ऐसे रीजन में बैटल जीती है जो किसी के कंट्रोल में नहीं था तो बैटल जीतने पर ऑटोमेटिक कंट्रोल नहीं मिलता है। उसके लिए आपको आगे एक्शन में कॉन्कर एक्शन करनी पड़ेगी। लूजिंग प्लेयर को बैटल में यूज किए सारे कार्ड्स को डिस्कार्ड कर देने हैं, पर विनिंग प्लेयर्स को सिर्फ लूजिंग प्लेयर के डिस्कार्डेड आर्मी स्ट्रेंथ जितने ही कार्ड्स डिस्कार्ड करने हैं। बचे हुए कार्ड्स को वो अपनी आर्मी में वापस रख सकते हैं। एग्जाम्पल, अगर लूजिंग प्लेयर ने चौदह आर्मी स्ट्रेंथ डिस्कार्ड की है तो विनिंग प्लेयर को सिर्फ चौदह स्ट्रेंथ के बराबर कार्ड्स डिस्कार्ड करने हैं और रिमेनिंग कार्ड्स को आर्मी टू स्पेस पे रख देना है। लूजर बैटल हारने पर लूजिंग प्लेयर को बैटल में से यूज की हुई जिस आर्मीज में at least one army card बचा है उन आर्मीज को अपनी होम कैपिटल सिटी में वापस रख देना है। अगर उन आर्मीज में कोई भी बैटल कार्ड्स ना बचे हो तो वो आर्मीज बोर्ड से बाहर हो जाएगी। अब ये प्लेयर नए आर्मी कार्ड्स असाइन करके उन आर्मीज को होम कैपिटल सिटीज पे वापस ला सकते हैं। याद रहे कि अगर कोई प्लेयर वो बैटल हार जाते हैं जहां उनका कंट्रोल था, वो फोर्ट हटाकर वो रीजन के विक्ट्री पॉइंट्स भी लूज करते हैं। हाउएवर, उस रीजन से मिले हुए रिसोर्सेज और ट्रेड ऑब्जेक्ट्स नहीं लूज करते। अगर कोई प्लेयर बैटल में अपना होम कैपिटल सिटी लूज करते हैं पर उनकी आर्मीज दूसरे रीजन्स में प्रेजेंट है तो वो गेम हारे नहीं, वो अब भी मौका देखकर अपनी होम कैपिटल सिटी रिकैप्चर कर सकते हैं। पर ऐसा हुआ कि होम कैपिटल सिटी कैप्चर होने के बाद उनकी कोई बोर्ड पर आर्मीज भी प्रेजेंट ना हो तो वो प्लेयर गेम से एलिमिनेट हो जाएंगे। विक्ट्री पॉइंट कमाना या गेनिंग वीपीज। Bharata six hundred B C में वीपीज कमाने के दो तरीके हैं। पहला तो नए टेरिटरीज को कंट्रोल करके और उन पर अपना कंट्रोल बनाए रखना, पर दूसरा है विक्ट्री पॉइंट्स को कंप्लीट करना। प्लेयर्स एक वीपी कमा सकते हैं कंडीशंस को पूरा करके। उसमें है ट्रेड हार्बर्स को मिलाकर चारों हार्बर को कंट्रोल करने से, एक ही समय अपने पास एक ब्लैक पॉटरी टोकन, एक सिल्क टोकन और एक स्पाइस टोकन रखने से, और लास्टली तीन बैटल्स जीतने से। प्लेयर्स दो वीपीज भी कमा सकते हैं जब वो सेम टाइम में छह प्रोविंसेस को कंट्रोल कर रहे हो, अपनी होम कैपिटल सिटी के आसपास सारे रीजन्स को कंट्रोल कर रहे हो, या दूसरे प्लेयर की होम कैपिटल सिटी कंट्रोल करने से।
ये कंडीशंस पूरी करने से पॉइंट्स के साथ आपको एक वीपी कंडीशन बोनस भी मिलता है। इसके लिए पहले आपके कंपेटिटर्स सारे कार्ड्स को फेस डाउन रख देंगे और इनमें से आपको कोई एक कार्ड चूज करने के बाद ऊपर लिखे हुए दो में से कोई एक बोनस लेना है। बोनस मिलने के बाद उस कार्ड को वापस उसी पाइल में शफल करके रख दीजिए। याद रहे, हर एक वीपी कंडीशन को एक प्लेयर गेम में एक ही बार पूरा कर सकते हैं। Game and और स्कोरिंग। जिसे भी तीन से चार प्लेयर या टीम की गेम में बीस वीपी और दो प्लेयर या दो टीम्स की गेम में पच्चीस विक्ट्री पॉइंट्स मिलेंगे, वो होंगे विनर। विनर अनाउंस होने के बाद बाकी के प्लेयर्स गेम को वही खत्म कर सकते हैं या कंटिन्यू भी कर सकते हैं। कंटिन्यू करने पर उनको विनर की कॉन्कर टेरिटरीज को रिकॉन्कर या उनमें मूव करना अलाउड नहीं है, पर वो किसी भी हारे हुए प्लेयर्स जिनकी होम कैपिटल सिटी कॉन्कर हो चुकी है उनकी टेरिटरी में मूव या उनको रिकॉन्कर भी कर सकते हैं। टीम्स में खेलना। चार से ज्यादा प्लेयर्स होने पर डिजाइनर्स रेकमेंड करते हैं कि आप दो प्लेयर्स एक टीम में भी खेल सकते हैं। इस टीम के प्लेयर्स एक प्लेयर बोर्ड और एक पर्सनालिटी कार्ड को शेयर करेंगे। और ऐसे खेलते हैं Bharata six hundred B C की बेसिक गेम। अब मैं बताऊंगा कि गेम एडवांस रूल्स के साथ कैसे खेलते हैं। ज्यादा थीमेटिक गेम खेलने के लिए मैं आपको Advance गेम रेकमेंड करूंगा। इसमें बेसिक सेटअप के साथ event token box, event cards, hidden tokens box और एबिलिटी कार्ड्स को भी यूज करना है। Setup. पहले इवेंट टोकन्स बॉक्स को इवेंट टोकन्स और इवेंट कार्ड्स को शफल करके इवेंट्स की जगह पे बोर्ड पे रख दीजिए। अब इन पच्चीस हिडन टोकन्स को फेस डाउन रखने के बाद उनमें से रैंडमली दस टोकन्स को इन क्वेश्चन मार्क वाली स्पेसेस पे बोर्ड पे रख दीजिए। हर प्लेयर या टीम को अपने कलर के नौ एबिलिटी कार्ड्स को लेकर उनमें से किसी दो कार्ड्स को चूज कर अपने सामने रखना है और चार एबिलिटी कंप्लीशन टोकन्स को ले लेना है। इसमें एक से ज्यादा प्लेयर्स की सेम एबिलिटीज भी हो सकती है। बाकी बचे हिडन टोकन्स और एबिलिटी कार्ड्स को बॉक्स में वापस रख दीजिए। Advance गेम प्ले में प्लेयर्स को फेज वन और फेज टू के साथ फेज थ्री भी रिजॉल्व करना होगा। फेज थ्री में एक्टिव प्लेयर एक इवेंट को ड्रॉ करके उस पर दिखाए हुए स्पॉट्स पर उनको वो इवेंट के टोकन्स को रख देना है। एग्जाम्पल, यहां पे आपको तीन अर्थक्वेक टोकन्स मैप के तीनों अफेक्टेड एरियाज पे रख देने हैं।
ये इवेंट्स क्या है? ये इवेंट्स हर प्लेयर के फेज थ्री में ऐड होते हैं और इनको रिमूव करने के लिए उनका कॉस्ट देना पड़ता है। अगर प्लेयर्स के टर्न में जहां उनके कंट्रोल रीजन्स या आर्मीज है वहां इवेंट टोकन्स भी है, तो उनको एक्शन फेज यानी फेज टू स्टार्ट करने से पहले उनके इवेंट्स का कॉस्ट पे करना है और उनको बोर्ड के बाहर रख देना है। ये करने के बाद ही वो दूसरे एक्शंस ले सकते हैं। अब आते हैं एडवांस एक्शंस पे। फेज टू में जहां एक प्लेयर मूव, कॉन्कर और बैटल कर सकते हैं, प्लेयर्स को तीन एक्स्ट्रा ऑप्शन भी मिलते हैं जहां वो इवेंट्स को हटाने के लिए पे कर सकते हैं, एक एबिलिटी कार्ड की एक्शन कर सकते हैं या एक हिडन टोकन रिवील कर सकते हैं। चलिए ये एक्स्ट्रा ऑप्शंस को डिटेल में देखते हैं। इवेंट्स को हटाने के लिए पे करना। एज एन एक्शन एक प्लेयर एक से ज्यादा इवेंट्स की कॉस्ट पे करने के बाद उस इवेंट टोकन को गेम के बाहर कर सकते हैं। इवेंट्स रिमूव करने की कॉस्ट क्विक स्टार्ट गाइड पर लिखी हुई है। एक एबिलिटी कार्ड की एक्शन करना। अपने टर्न में आप अपने एबिलिटी कार्ड में से एक एक्शन ले सकते हैं। ये एबिलिटी कार्ड्स का एक्शन पूरे गेम में सिर्फ दो बार खेल सकते हैं। यूज करने के बाद उन पे ये एबिलिटी कंप्लीशन टोकन्स को रख देना है। एबिलिटी कार्ड्स प्लेयर्स को कुछ इवेंट से इम्यूनिटी भी देते हैं, बट याद रहे कि ये इम्यूनिटी बोनस एक एक्शन नहीं होता। नेक्स्ट है एक हिडन टोकन को रिवील करना। एक एक्शन यूज करने पर प्लेयर एक हिडन टोकन को रिवील कर सकते हैं जहां उनकी आर्मीज प्रेजेंट हो। रिवील और रिजॉल्व करने के बाद उस टोकन को डिस्कार्ड कर दीजिए। कुछ हिडन टोकन्स बोनस में परमानेंट विक्ट्री पॉइंट्स या ट्रेड ऑब्जेक्ट्स भी दे सकते हैं जो प्लेयर को इमीडिएटली मिल जाएंगे। कुछ हिडन टोकन्स इवेंट्स को ट्रिगर करते हैं। ये इवेंट्स मैप पे तब तक रहेंगे जब तक उनका कॉस्ट पे कर उनको डिस्कार्ड नहीं किया जाता। और ये है Bharata six hundred B C के एडवांस रूल्स। I hope आपको ये वीडियो हिंदी में अच्छा लगा। Bharata six hundred B C एक इंडियन पब्लिशर ने बनाई है जिनका नाम है GoIndia Games, जिन्होंने ये वीडियो को स्पॉन्सर भी किया है। अगर आपको जानना है कि आप ये गेम कहां से खरीद सकते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डालता हूं, आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि ये गेम आप कैसे जीत सकते हैं। Bharata six hundred B C के Giveaway Conditions में सबसे पहले तो आपको यही वीडियो को लाइक करना है और इसको शेयर करके हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। उसके बाद आपको chai and games के और GoIndia Games के Instagram पेजेस को भी फॉलो करना है। लास्टली आपको नीचे इसी वीडियो में कमेंट करना है कि इस गेम का कौन सा यूनिक पार्ट आपको अच्छा लगा।
अगर आपको एक Bonus entry भी चाहिए तो यही कमेंट जो आपने यूट्यूब में किया है उसको आप Instagram पे जाके हमारे पोस्ट के नीचे पेस्ट कर दीजिए और आपको एक Bonus entry मिल जाएगी। अगर आपको रूल्स के बारे में कुछ कंफ्यूजन है या आपको कुछ वीडियो के बारे में या गेम के बारे में फीडबैक देना है तो प्लीज अभी के अभी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि इसका जवाब हम आपको जल्दी से जल्दी दे सकें। अगर आपको board गेम्स के बारे में और जानना है और जानना है कि आप ये गेम्स कहां से खरीद सकते हैं, so do subscribe to us on YouTube and follow us on Instagram, Facebook और ट्विटर पे भी, जहां पे मैं लेटेस्ट अपडेट्स पोस्ट करते रहता हूं। टिल then आप खेलते रहिए and I will see you in the next one.